हेलो स्टूडेंट्स, आज हम कक्षा सात में सरस्वती व्याकरण निधि से पाठ सत्रह अनुच्छेद लेखन पढ़ेंगे। अनुच्छेद लेखन यानी बच्चों पैराग्राफ राइटिंग। अनुच्छेद लेखन क्या होता है? किसी भी विषय पर अधिक से अधिक विचार संक्षेप में लिखना अनुच्छेद लेखन कहलाता है। यानी किसी भी विषय पर अधिक से अधिक विचारों को हमें संक्षेप में लिखना हो तो वो क्या कहलाता है? अनुच्छेद लेखन कहलाता है। अनुच्छेद लेखन निबंध का ही लघु रूप है। बच्चों, अनुच्छेद लेखन क्या है? जो निबंध है उसका लघु रूप है। निबंध के अंदर हम क्या करते हैं? जो बातें विस्तार से उदाहरणों के माध्यम से स्पष्ट की जाती है। निबंध के अंदर जो भी बातें हैं उसको हम विस्तार के साथ बोलते हैं, उदाहरण के माध्यम से वहाँ पर हम वहाँ पर इसे स्पष्ट की जाती है। उन्हीं को अनुच्छेद में कैसे लिखा जाता है? संक्षेप में लिखा जाता है। बच्चों, अनुच्छेद लिखते समय हमें निम्नलिखित बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो आइए देखते हैं कौन-कौन सी बातों का हमें ध्यान रखना है। सबसे पहले है विषय पर विचार करके मुख्य बिंदुओं को लिख लीजिए। विषय पर विचार करके क्या करना है, जो मुख्य बिंदु है उसे हमें लिख लेना है। उसके बाद दूसरा पॉइंट है, बिंदुओं के आधार पर छोटे-छोटे वाक्यों में विचार प्रकट करें। बिंदुओं के आधार पर छोटे-छोटे वाक्यों से छोटे-छोटे वाक्यों में हमें क्या करना है, विचार को प्रकट करना है। अनुच्छेद लिखते समय शब्द सीमा का ध्यान रखें, यानी कि जब आप अनुच्छेद लिख रहे हो तो शब्द सीमा का हमें ध्यान रखना है। अनुच्छेद 80 से 100 तक यानी कि 80 से 100 शब्दों तक का होना चाहिए। अनुच्छेद लिखते हुए विचारों की एकरूपता बनाए रखनी चाहिए, यानी जब हम अनुच्छेद लिख रहे हो तो विचारों की एकरूपता हमें बनाए रखनी है। अनुच्छेद लिखते हुए भूमिका की आवश्यकता नहीं, सीधे मुख्य विषय से विचार प्रारंभ करने चाहिए। यानी अगर आप अनुच्छेद लिख रहे हो तो वहाँ पर हमें भूमिका की आवश्यकता नहीं है, सीधे मुख्य विषय से विचार प्रारंभ करने चाहिए। तो बच्चों, अनुच्छेद लिखते समय हमें निम्नलिखित बातों का ध्यान रखना चाहिए। वापस से एक बार रिपीट कर रही हूँ, विषय पर विचार करके मुख्य बिंदुओं को लिख लीजिए। बिंदुओं के आधार पर छोटे-छोटे वाक्यों में विचार प्रकट करें। अनुच्छेद लिखते समय शब्द सीमा का ध्यान रखें। अनुच्छेद 80 से 100 शब्दों तक का होना चाहिए। अनुच्छेद लिखते हुए विचारों की एकरूपता बनाए रखें। अनुच्छेद लिखते हुए भूमिका की आवश्यकता नहीं, सीधे मुख्य विषय से विचार प्रारंभ करने चाहिए।
बच्चों, अनुच्छेद लेखन आपकी जो सरस्वती व्याकरण निधि की जो टेक्स्ट बुक है उसके अंदर अनुच्छेद लेखन के बहुत से उदाहरण दिए हैं। उनमें से कुछ अनुच्छेद के कुछ उदाहरण यहाँ पर दिए गए हैं, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहला जो हमारा विषय है वो है सच्चा मित्र। तो इस विषय पर हमें हमें अनुच्छेद लेखन लिखना है। तो हम सबसे पहले शुरुआत करेंगे, सच्चा मित्र है ये विषय दिया गया है। तो हम शुरुआत कैसे करेंगे? मित्रता संसार की सबसे बड़ी नियामत है और मित्र ईश्वर का सबसे बड़ा वरदान। वह व्यक्ति अत्यंत सौभाग्यशाली जिसे एक सच्चा मित्र मिल जाए। यानी कि हमें लिखने की शुरुआत करनी है कि मित्रता संसार की सबसे बड़ी नियामत है और मित्र ईश्वर का सबसे बड़ा वरदान। वह व्यक्ति अत्यंत सौभाग्यशाली है जिसे एक सच्चा मित्र मिल जाए। प्रसिद्ध कवि तुलसीदास ने कहा है कि सच्चा मित्र वही है जो अपने मित्र के दुख से दुखी हो, अपने बड़े से बड़े दुख को धूलकण के समान और मित्र के धूलकण के समान दुख को बड़ा समझे। मित्रों को बुरे मार्ग में रोककर सन्मार्ग पर चलाए। मित्र के गुणों को प्रकट करे और अवगुणों को छिपाए। जब मनुष्य के पास धन दौलत होती है, उसके अच्छे दिन होते हैं तो सभी उसके मित्र बन जाते हैं। लेकिन एक सच्चा मित्र वही होता है जो विपत्ति में भी साथ न छोड़े। मित्रता स्वार्थ प्रेरित नहीं होनी चाहिए। कर्ण ने दुर्योधन की मित्रता छोड़नी स्वीकार नहीं की, क्योंकि दुख और अपमान की घड़ी में उसके, उसने उसका हाथ थामा था। कृष्ण वर्षों बाद सुदामा से मिलने पर भी उन्हें नहीं भूले और उनके चरणों में गिर पड़े। लेकिन ऐसे मित्र आजकल मिलते ही कहाँ हैं। तो बच्चों, यहाँ पर हमने देखा सच्चा मित्र जो विषय है उसके बारे में यहाँ पर अनुच्छेद लेखन दिया गया है जो संक्षिप्त में है। तो सबसे पहले तो ये लिखा हुआ है कि मित्रता संसार की सबसे बड़ी नियामत है और मित्र ईश्वर का सबसे बड़ा वरदान। वह व्यक्ति अत्यंत सौभाग्यशाली होता है जिसका एक सच्चा मित्र होता है। तो ऐसे यहाँ पर एक तुलसीदास जी ने कहा है, वो यहाँ पर दिया गया है कि सच्चा मित्र वही है जो अपने मित्र के दुख से दुखी हो और मित्र को बुरे मार्ग से रोककर उसे सन्मार्ग पर चलाए, मित्र के गुणों को प्रकट करे और अवगुणों को छिपाए। तो जब मनुष्य के पास धन दौलत होती है, उसके अच्छे दिन होते हैं तो सभी उसके मित्र बन जाते हैं।
लेकिन सच्चा मित्र वही होता है कि जो विपत्ति में भी साथ न छोड़े। तो मित्रता कैसी होनी चाहिए? स्वार्थ प्रेरित नहीं होनी चाहिए। कर्ण ने दुर्योधन की मित्रता छोड़नी स्वीकार नहीं की। तो मित्रता सच्चा मित्र वही होता है जो विपत्ति में भी साथ न छोड़े। मित्रता स्वार्थ प्रेरित नहीं होनी चाहिए। ऐसे ही कर्ण ने दुर्योधन की मित्रता छोड़नी स्वीकार नहीं की। क्यों? क्योंकि दुख और अपमान की घड़ी में उसने उसका हाथ थामा था। ऐसे ही यहाँ पर कृष्ण और सुदामा के बारे में बताया गया है कि कृष्ण वर्षों बाद सुदामा से मिलने पर भी उन्हें नहीं भूले और उनके चरणों में गिर पड़े। लेकिन ऐसे मित्र आजकल मिलते ही कहाँ हैं। ऐसे ही दूसरा जो हमारा विषय है हमारे राष्ट्रीय पर्व, तो उस पर भी हमें अनुच्छेद लेखन लिखना है। तो सबसे पहले हम शुरुआत कैसे करेंगे? हमारे जीवन में पर्वों का अत्यधिक महत्व होता है। पर्व हमारे जीवन में उत्साह, उल्लास और खुशी भर देते हैं। इनसे हमें पता चलता है कि इतनी विभिन्नताओं के बावजूद हमारी संस्कृति एक है। राष्ट्रीय पर्व वे पर्व होते हैं जिनका संबंध किसी धर्म, संप्रदाय या क्षेत्र से न होकर समूचे देश से होता है। स्वतंत्रता दिवस, गणतंत्र दिवस और गांधी जयंती हमारे राष्ट्रीय पर्व है। स्वतंत्रता दिवस हर वर्ष 15 अगस्त को मनाया जाता है। गणतंत्र दिवस प्रतिवर्ष 26 जनवरी को पूरे भारत में धूमधाम से मनाया जाता है। सन 1950 को इसी दिन भारत को धर्मनिरपेक्ष सर्वप्रभुता संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य घोषित किया गया था। इस दिन दिल्ली में एक विशेष परेड का आयोजन किया जाता है। गांधी जयंती हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का जन्म दिवस है। यह प्रतिवर्ष 2 अक्टूबर को मनाया जाता है। ये राष्ट्रीय पर्व न केवल हमारे राष्ट्रीय एकता और समर्पण का पाठ पढ़ाते हैं, बल्कि देश के प्रति अपने कर्तव्य की भी याद, अपने कर्तव्य की याद भी दिलाते हैं।
तो बच्चों, दूसरा जो विषय था हमारा, हमारे राष्ट्रीय पर्व। यहाँ पर राष्ट्रीय पर्वों के बारे में चर्चा की गई है कि हमारे जीवन में पर्वों का तो अत्यधिक महत्व होता है और पर्व हमारे जीवन में क्या लाते हैं? उत्साह, उल्लास और खुशी भर देते हैं। तो इनसे हमें पता चलता है कि इतनी विभिन्नताओं के बावजूद हमारी संस्कृति कैसी है? एक है। राष्ट्रीय पर्व वे पर्व होते हैं जिनका संबंध किसी धर्म, संप्रदाय या क्षेत्र से न होकर समूचे देश से होता है। तो स्वतंत्रता दिवस, गणतंत्र दिवस और गांधी जयंती हमारे राष्ट्रीय पर्व है। स्वतंत्रता दिवस जो है वो हर वर्ष पंद्रह अगस्त को मनाया जाता है। गणतंत्र दिवस प्रतिवर्ष 26 जनवरी को पूरे भारत में धूमधाम से मनाया जाता है। सन 1950 को इसी दिन भारत को धर्मनिरपेक्ष, स्वप्रभुता संपन्न, लोकतंत्रात्मक गणराज्य घोषित किया गया था। इसी दिन दिल्ली में एक विशेष परेड का आयोजन किया जाता है। गांधी जयंती हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का जन्म दिवस है। यह प्रतिवर्ष 2 अक्टूबर को मनाया जाता है। ये राष्ट्रीय पर्व न केवल हमें राष्ट्रीय एकता और समर्पण का पाठ पढ़ाते हैं, बल्कि देश के प्रति अपने कर्तव्य की भी, अपने कर्तव्य की याद भी दिलाते हैं। तो बच्चों, ये था अनुच्छेद लेखन, जिसमें हमने अनुच्छेद लेखन के बारे में चर्चा की कि कौन-कौन सी बातों का हमें ध्यान रखना है अनुच्छेद लिखते समय। और हमने दो अनुच्छेद भी यहाँ पर पढ़े, सच्चा मित्र और दूसरा था हमारा राष्ट्रीय पर्व। तो बच्चों, आज के लिए इतना ही। Thank you.